के गाइस गुड मॉनिंग कैसे हैं आप लोग आयों आप लोग अच्छी हों और वेलकम तो माई चैनल सुन व्लोग चैनल में आपका बहुत बहुत स्वाधत है और आज है सटर डे सटर डे की मॉनिंग है और मैं फ्रेस ब्रस वगार सोरी थोड़ी से गले में बहुत हो रही ह आज में क्या खाने वाली है और मैं आस्ते के चाहूंगी कि चिप्पे बहुत अच्छी दियू पा रही है और अंदर ठंसी लगए है तो मैं चपते जा रही हूं बट मैं आपके साथ नास्ता शेर जरू करूंगी तब तक के लिए आप बने दिए मेरे साथ मिलते हैं थोड आप देख सकते हैं तो डीली ऐसी सारे रूम की कफे से क्लीनिंग करती हूं दूर जोड़ी निकों डश्ट को साफ रती है सुती कफेसा देशेर देशेर को अब बैट के सारे पर के पोश्ट को यह पोश्ट देती हूं सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब आप कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि आए आँट बहुआ परुम कर दो हुआ है जाए आए इसी तरह के से में सारे रूम हों की क्लिणिंग एक ट्रक्ष्ड़ बहु इसमें दो कि अश्यूंद निसलियों तब तक लिए बाई है गाईज कैसे हैं आई आप लोग अच्छी हों और सॉरी हाय चाहिक पर लिया था अभी दो पान कर आए मैं और मेरा अल्मूर्ट सारा काम हो चुका है घर कर जो होता है और मैंने नहा लिया है और आज मैंने अपनी फैबरी ड्रेस पहनी है कि देखिए यह मेरी फैबरी ड्रेस है मुझे बहुत अच्छा लगता है यह वाली ड्रेस और आई आपको भी अच्छे लगी होगी अगर आपको यह मेरी ड्रेस अच्छे लगते तो प्लीज कमंट बोक्स में मुझे बताइए वैसे मैंने इसको ऑनलाइन पर्चिस किया था ठीक है और अब अलमर सारा काम हो चुदा है तो मैं अपने बाते सेर करना आप से बटन उसके से बहले लगा सब चस्माना वाओंगे कि कि मुझे जोर से लिए है थोड़ा मुझे प्रब्लम है आई इस वज़े से मुझे लगानी पर दाइस है वान सेकेंड जड़े साख कर लोगा है कि मेरी ड्रेस कैसे लग रही है प्लीज कमेंड बॉक्स में बताईएगा यह तो मैं आप लोग से नाराज हो जाओंगी सौर्व में जाग कर रहे हूं आज मैं कुछ की स्पेशल आप लोग से सेयर करने जारे हूं आएज आपके लिए काफ़े हेल्फूल होगा और ऐसी इंफ्रमेशन आए थिंग आपक प्लाद के लिए क्वार्टी कि अव्यार्च नते आपके लिए जाए भी हृँ के कि वार्डाटी के लिए दिएगा टीज के लिएटूट्टा मीशन आपके लिए। तो आप से बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक है I think मैं बहुत जादा टैंस रहती तो अपना तो तब मुझे थोड़ा से आज आ जाएगा कुछ मुझे अब जाएगा तो अपना टॉप लुटा नहीं रहता है कम एक तो अपना तो वह टाइम में यह कुछ पता ने रहता है कि मुझे थोड़ा sadness सा जाएगा कभी कुछ मितलब उस टाइम पर आइधिक जो जो मा बन चुकी है अभी तक मेरी सिस्टर आइधिक जितने भी होंगी भावे अब अब अच्छे से समझ रहे होंगे अपनी डाइम की जो प्रेग्नेंस टाइम की जो मेरी सिट्वेशन थी में आज वह आप किसा स्वेर करने वाली हूं और यह जो लग लग्षण होगा तो लड़का होगा तो लड़की होगी तो आज मैं अपनी लक्षण को क्लियर करूं मेरे सिंटम कैसे थे और मुझे बेटा हुआ है तो कौछ से सिंटम मेरे अंदर थे और बावज़ुद मुझे बेटा हुआ तो आज मैं आप से वहीवा जिर करने वाली हुआ हम आज के बावेशन से देखेगा आपके लिए बहुत हैल्पल होगा आयोग अधिश्शा तक मैं अभी खाना नहीं खाती फैर था इनी में अभी खाती तही मुझे सब कुछ पसंदितए यहीं घूम न भी फात Miles पसंद रेसिंग और फूल्ड वहां इतना चाहिए से आप मतलब खाओ मतलब कहीं जाके वोटल वगरा मेरे रेस्टोरेंट में या कहीं वह जाकर बैट मैं बिल्कुल इंटरस्टेटी है मेरे मुन के उपर है कि हमें यह भी नहीं कर लेती हो तो मुझे अच्छा लाइए तो मेरे जो स्म्टम्स थे किस टैप से थे तो थी मुझे कुछ भी नहीं पता चला ठीक है जब फोर मंत स्टार्ट हुआ तो उसके बाद मुझे कुछ चीजों से अलर्जी सी होने लगी तो अम्रूद मेरे सच में बता हुँ तो अम्रूद जो संत्रे और अरेंज में बहुत खाये हैं ठीक स्टार्टिंग से लेकर अम्रूद और संत्रे चले हैं जब तक अवेल बैल थे मार्गिबन और मुझे इरिटेशन उन चीजों से थी एक तो मैं विंटर टाइम पे मेरे प् साग जो अभी में खा ले रही हूं बट जो मेरा बेवी था तो मुझे साग से बहुत अलर्गी थी बिल्कुल साग मुझे पसंद नहीं था एक दम से इकनी इरिटेशन हो जाती तो इसकी स्मेल से भी और यह जो धन्यावनिया की जो चटनी आज कर मिलती है जो पिसली साल व मझे लसंद में लड़का नいい था जो इसकी बिलताया जो था लां मुझे आजए ठक्ने नहीं आठी आजए है कि बिल्कुल रहुपर से बटाष भी वगोरा सिमynnीया खालो जिए अफर में ब्लु यह गज़ और व्यूं को स्मेल शेंदे में अफ़ो यह ञाथ बाक्छ अडि यह चीज तो मैं वानती है कि यह जो भी दादी मा के नुट से जो अगरा लक्षन होते हैं प्रेग्न सी टाइन की जंडर वह यह प्रूफ है मेरे केस में कि मुझे प्याज और लसन से स्मेल बहुत आती है और से कि मैं रखती हूं किस चीज से मुझे ज्यादा अलर्जी थी त हारान उप्रेद आती होति पानपए मुझे नुट करते है ठीर करने पर बाहुत लिए जीक से सब्सक्रा लसन आती है और सेकें जो चीज हो यह जह उगा लान आती हिए है जुग Отов कर ज fanन से बहूं तो है मेरे में ऑजसुम्रेद तो फूं सिद ने प्र सब्सक्राइब प्रेंड एक नर्सिंग कोस्ट करती है वगरा जो भी थी उन मेरे फ्रेंड ने में उसी रिशेर कहते हैं किस साइड फील होता है यार मेरा तो लच्मे यह था तो लच्मे आगी कोई बात नहीं जो भी आए मुझे तो दूनो चीह थी मैं आपसे पहले ही कि आम तो दूनो पसं है तो यह चीज मेरे साथ उल्टी हो यह कि कहते है राइट चाइड लड़का होता है और लड़की लड़की होती है तो यह चीज मेरे केस में गला साबित हुए मेरा लैप्राइड सुरू से लेकि एंड तक मेरा लैप्राइड था था ठीक है और थर्ड था क्या कि हाँ एज मैंसमम दीवेगे थी कि वन थर्पी से लेके 145 पर 50 अब इतना तक मैंने सुना है कि बेटा होता है तेकर बड़ मेरे बचे भी हार्ड जी स्टाजें से लेके लाश्ट तक को 50 से अभी नीची नहीं आए जैसे 60 अब अब 60 और 80 के 20 में ही रही है और मैं इसको मैं आपको अब जाए बच्छे की वेट में इसा हुआ है मेरे के साथ लाश्ट टाइम पर जो नाइंट एट कंप्लीट वा था जब मेरे लाश्ट अल्ट्रासाउन हुआ था उसमें साइद 158 था हार्ड बीड जो थी बच्चे की वेट में तो यह भी मेरे किसमें गलग साभीत हुआ ह जो चाहिया है अभी तक हल किसी निसान है यह भी मेरे मतलब मेरे बेटा था पए जो चाहरा एक्डम साम जागए रज़से लगता है क्या हुआ हम दर पूरा काली जैसे मेरा पुरा ब्लैप टाइप का हुगए था मेरा पूरा फेस ठीक है अब जो एक रहना किए तो सच्ना अभी तुम्ही है उनके according तो मैं वो सब आपके साम आप में शेयर करूंगी ठीक है विरी बता दूए अगर आपको अच्छा लगता है और आप और कुछ पूछना चाहते हैं तो मेरे को आके कमेंड बॉक्स में पूछ सकते हैं आज के लिए इतना ही ठीके फ्रेंट्स आयोग कि आध है कुछ आपको अच्छा लगा होगा और हैल् हुद होगा कि अपके अगर मेरे शाट कुल सकते हैं जी हम बॉक्ता से घृट्स एखाट मोद को अगर वह रिखेली आप पूछन के ए मनत मुंचा है कि मुझे क्या चाहते हैं तो मेरे में आपको जुरूर इसका आंसर दूंगी और अगर प्रूफ के साथ भी दूंगी और एचार वाला जो है हाट बूफ के साथ बता हूं कि यह चीज तो बिल्कुल फेक थी जो मेरे केसे में उल्टी हुई जो मैं पूल भी कर सकते हुए हैं यह जी गलत थी मेरे केस में ठीक है बागी जो भी भगवान देता है उसको पूछ रही है कोई दिक्कत की बात नहीं है क्या हम भी तो लड़के आया हम क्या अपने मावाब को नहीं अच्छा वालते हैं तो ऐसा कुछ नहीं सोचना सी हो तो लोगों की मेंटलिटी होती है कुछ ऐसा सोचने के लिए बड़ और अच्छा लगे लोग तो प्लीज एक लाइक कर देजिएगा और जोड़के रिक्वेस्ट करते हूं ठीक है बाइबाइ फ्रेंट्स